हमें आ, सरकार से आदेश मिल जाए हम 24 घंटे के अंदर पूरा Bishnoi gang Lawrence Bishnoi gang को ख़त्म कर देंगे सात सौ सात शूटर को। अब तेरा बाप दादा जो पैदा करके गया ना वो भी कब्र में जब सो रहे होंगे उसको भी ख़त्म कर देंगे। और जब नहीं था बूदा तो काहे बीच में कूदा। हाँ भाई pappu yadav, अरे बिहार का जनता का कम से कम शर्म तो कर ले, बिहार के लोगों की शर्म तो कर ले। माँ सीता की जो नगरी से तू बिलोंग करता है, माँ सीता का कम से कम तो शर्म तो कर ले। वो बिश्नोई समाज को तो ख़त्म करना चाह रहा है। अबे तेरे सात पुश्ते मर जाएंगे तब तू ख़त्म नहीं कर पाएगा। आई बात समझ में?
जिस व्यक्ति ने हत्याएं की हों, चोरी की हो, डकैती की हो, रेत माफिया, भू माफिया हो, ऐसा व्यक्ति अगर चुनाव जीत के आएगा, क्या वो अपने क्षेत्र में चुनाव जीतने के बाद क्षेत्र में काम करेगा? कभी वो काम नहीं करेगा। वो हमेशा क्या करेगा, किसी गरीब की भूमि को हड़पने की कोशिश करेगा, किसी की बहन बेटियों पर गंदी नज़र डालेगा, और तो और कहीं किसी की अच्छी प्रॉपर्टी है तो उसकी हत्या करके उसकी ज़मीनों को कब्जाने की बात करेगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करेगा। pappu yadav भेड़िया रूपी था और चिल्ला के शेर बनना चाहता था, उसकी हेकड़ी जब ही निकल गई जब लॉरेंस बिश्नोई के एक छोटे से मामूली सी किसी व्यक्ति ने कॉल कर दी, उसी में उस व्यक्ति की पैंट गीली हो गई और पता भी लग गई कि बिहार की धरती से जो अपने आप को बहुत बड़ा बदमाश कहता था, वो हकीकत में पता लग गया कि वो बदमाश है, ये एक छोटा सा मामूली इंसान है।
नमस्कार, मैं आकाश कुमार और आप देख रहे हैं khabre bharat. आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। शुभकामनाएं तो हम देंगे ही, लेकिन साथ में हम आपको एक ऐसी खबर से रूबरू कराएंगे जो आजकल मार्केट में बहुत जगह बना चुकी है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं pappu yadav की। pappu yadav वही जिन्होंने कहा था कि 24 घंटे में हम लॉरेंस बिश्नोई के जैसे गुंडों को हम अकल ठिकाने लगा देते हैं। एक बार सरकार हमें पावर तो दे, लेकिन अब वक्त ऐसा बदला कि वो सरकार से पावर नहीं मांग रहे, अब वो सरकार से सिक्योरिटी मांग रहे हैं। जी हाँ, अब लॉरेंस बिश्नोई के जितने भी जो समर्थक हैं उन्होंने धमकी भरे मैसेज दिए हैं, व्हाट्सएप पे वॉइस कॉल करी है और बाकायदा सब आपने वीडियो भी देखी होगी। और वीडियो में जिस तरीके से pappu yadav जी जो हैं वो अलग-अलग तरीके के बयान दे रहे हैं कि हमसे गलती हो गई है, राजनीति बयान था। इन बातों में कितनी सच्चाई है हम जनता से जानेंगे। नमस्कार सर, नाम क्या होगा आपका?
राहुल पचौरी कट्टर हिंदू।
आपका नाम क्या होगा?
शुभम हिंदू कट्टर हिंदू।
मतलब कट्टर हिंदू, तो आप लॉरेंस बिश्नोई के समर्थक है क्या?
देखो, हम हर एक उस व्यक्ति के समर्थक हैं जो सिर्फ और सिर्फ धर्म की बातें करे, सनातन धर्म को मजबूती लाए और हमारे सनातन की जितने भी संस्कृति है उसकी रखवाली करे, उनका हम समर्थन करते हैं।
हाँ, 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 हाँ। तो pappu yadav को क्या कहोगे? क्योंकि वो तो सनातन धर्म में कास्ट सेंसस भी करवाते हैं, लेकिन कास्ट सेंसस पे बात पाएंगे, लेकिन pappu yadav पे क्या कहोगे आप?
pappu yadav पे सिर्फ इतना कहना है कि इस भारत के अंदर कई नेता ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं पब्लिसिटी पाने के लिए बहुत बड़ी बातें कर देते हैं, लेकिन जब रियलिटी की बात आती है तो उनकी पैंट गीली हो जाती है।
हाँ, हाँ,
ऐसे ही pappu yadav के साथ हुआ। ये वही pappu yadav है जो कहता था कि 24 घंटे के अंदर लॉरेंस बिश्नोई और उसकी पूरी गैंग को हम खत्म कर देंगे अगर सरकार हमें इशारा कर दे। आज वही लॉरेंस क्या नाम है, वही pappu yadav की पैंट गीली हुई पड़ी है और केंद्र सरकार से अपनी सिक्योरिटी बढ़ाने की बात कर रहे हैं। लेकिन मैं बता दूं, ऐसे व्यक्तियों को कोई सिक्योरिटी देनी नहीं चाहिए, क्योंकि जो क्रिमिनल है, एक क्रिमिनल दूसरे क्रिमिनल को मारने की बात कर रहा है, ऐसे लोगों को तो देश में राजनीति भी नहीं करनी चाहिए। और हक-, हकीकत में देखा जाए, जिस घर के अंदर pappu yadav रह रहा है ना, उसकी जगह उस घर के अंदर नहीं है, सलाखों के पीछे है। क्योंकि कहीं ना कहीं एक अपराधी को ख़त्म करने के लिए दूसरा अपराधी भी अपराध वाली बातें कर रहा है, तो वो भी उतना ही अपराधी है। तो ऐसे अपराधियों को सिर्फ और सिर्फ जेल की हवा खानी चाहिए, जेल की रोटी ही खानी चाहिए।
हाँ, पर जेल की रोटी खानी चाहिए।
बिल्कुल खानी चाहिए उसकी तो। <clears throat> पिंडलियाँ कहाँ पर ही है? हम आ, सरकार से आदेश मिल जाए, हम 24 घंटे के अंदर पूरा बिश्नोई गैंग, लॉरेंस बिश्नोई गैंग को ख़त्म कर देंगे, सात सौ सात शूटर को। अब तेरा बाप दादा जो पैदा करके गया ना, वो भी कब्र में जब सो रहे होंगे उसको भी ख़त्म कर देंगे। और जब नहीं था बूदा तो काहे बीच में कूदा है? फिर लव लेटर भेज रहा है तू गृह मंत्री जी को, और वो संसद में गृह लव लेटर क्यों भेज रहा है भाई? सुरक्षा के लिए अगर इतना ही जिगरा है तो आ जाना मैदान में। पिंडलियाँ क्यों कहाँ गई? पिंडलियाँ कहाँ पर ही थी? हमसे माफ़ कर दो, ये सवाल हमसे मत पूछो पत्रकार महोदय, आप तेज मत बनो। हाँ भाई pappu yadav, अरे बिहार का जनता का कम से कम शर्म तो कर ले, बिहार के लोगों की शर्म तो कर ले। माँ सीता की जो नगरी से तू बिलोंग करता है, माँ सीता का कम से कम तो शर्म तो कर ले। वो बिश्नोई समाज को तो ख़त्म करना चाह रहा है। अबे तेरे सात पुश्ते मर जाएंगे तब तू ख़त्म नहीं कर पाएगा। आई बात समझ में? तो भाई अपना राजनीतिक में तुम एमपी के सदस्य हो, पुनिया जहाँ जिला है जो भी तुम्हारा पुनिया जिला, तो अपने राजनीतिक क्षेत्र में अपना तुम विकास करो, वहाँ प्रजा का देखो। जो तुम यादव समाज से जो चुने गए हो, वैसे तो जातिवाद में तुम बटे हुए हो, तुम तो वैसे अभद्र टिप्पणी करते हो सनातन के ऊपर। रेत माफिया हो, रोड़ी माफिया हो, भैंस को चुराने वाले चोर हो तुम, सारे एक्ट तो तुम्हारे पर लगे पड़े हैं और सबसे बड़े पापी तुम हो।
मतलब आपने इतनी चीजें सु- इन्होंने गिनवा दी कि अगर अ, देखा जाए तो एक तरफ खटघरे में अ, लॉरेंस बिश्नोई को खड़ा करा जाए और एक तरफ
जोकर बन गया मेरे लिए।
बस सुदामा ऐसे नहीं थे जो।
हाँ सर, अ, जिस तरीके से पल्ला हमने पूछा कि भारी किसका है, तो pappu yadav का आपको लग रहा है भारी होगा?
क्रिमिनल के आधार पे पलड़ा अगर भारी है वो pappu yadav का है।
हाँ।
और ऐसे लोगों को मैं तो कहता हूँ ये कहीं ना कहीं दाग है हमारी राजनीतिक में कि हमारे देश के अंदर ऐसे लोग, दागी लोग, जो क्रिमिनल माइंड के लोग और कहीं ना कहीं क्राइम करते हैं अपने क्षेत्र में, अपनी बदमाशी की वजह से सीटें जीत जाते हैं, ऐसे लोगों को तो चुनाव ही नहीं लड़ाना चाहिए। एक ऐसा कानून देश के अंदर आना चाहिए। हम देखते हैं कि हमारे देश के अंदर जो जेल के अंदर है वो भी चुनाव लड़ जाता है, तो ऐसे कानून लेकर आना चाहिए इस देश के अंदर, जो स्वच्छ छवि का व्यक्ति है वही चुनाव लड़े, कोई क्रिमिनल माइंड का या क्रिमिनल व्यक्ति इस देश में चुनाव लड़ना ही चाहिए। आप ही बताइए, जिस व्यक्ति ने हत्याएं की हों, चोरी की हों, डकैती की हों, रेत माफिया, भू माफिया हो, ऐसा व्यक्ति अगर चुनाव जीत के आएगा, क्या वो अपने क्षेत्र में चुनाव जीतने के बाद क्षेत्र में काम करेगा? कभी वो काम नहीं करेगा। वो हमेशा क्या करेगा, किसी गरीब की भूमि को हड़पने की कोशिश करेगा, किसी की बहन बेटियों पर गंदी नज़र डालेगा, और तो और कहीं किसी की अच्छी प्रॉपर्टी है तो उसकी हत्या करके उसकी ज़मीनों को कब्जाने की बात करेगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करेगा।
हम्म, तो pappu yadav ने ऐसा क्यों कहा? मतलब टोन टोन में इतनी सारी चीजें क्यों बोल दी?
देखो, कुछ लोग ऐसा होता है कि होते कुछ नहीं है, लेकिन अपने आप को ये सोचते हैं कि सब कुछ मैं ही हूँ, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि एक गीदड़ के चिल्लाने से गीदड़ जंगल का राजा नहीं होता। जंगल का राजा हमेशा शेर रहा है और शेर ही रहेगा।
तो जो ये pappu yadav भेड़िया रूपी था और चिल्ला के शेर बनना चाहता था, उसकी हेकड़ी जब ही निकल गई जब लॉरेंस बिश्नोई की एक छोटे से मामूली सी किसी व्यक्ति ने कॉल कर दी, उसी में उस व्यक्ति की पैंट गीली हो गई और पता भी लग गई कि बिहार की धरती से जो अपने आप को बहुत बड़ा बदमाश कहता था, वो हकीकत में पता लग गया कि वो बदमाश है, ये एक छोटा सा मामूली इंसान है।
हाँ, वो बदमाश नहीं है।
बदमाश का पैंट में मूत दिया और सामने मीडिया के सामने ओपन कैमरे में रो रहा है, हमको माफ़ कर दो, हमसे ये सवाल मत पूछिए। अरे भैया, जब तू चुन के आया था राजनीतिक चीज़ में काम कर, अपने प्रजा को देख, वैसे तेरे पे बहुत सारे एक्ट लगे हुए हैं, तू चरित्रहीन व्यक्ति है और तू उसके ऊपर उंगली उठा रहा है, बिश्नोई समाज के ऊपर, लॉरेंस बिश्नोई के ऊपर। वो देशभक्त है, वो भाई भगत सिंह की टी शर्ट पहनता है और वो आइडियोलॉजी भगत सिंह जी को मानता है। और ये लगा लो वो टुकड़े टुकड़े गैंग को कचरे साफ करने का, और तेरे जैसे को भी, मतलब तेरे जैसे पे भी टारगेट कर सकता है अगर तू ये लगा ले, अगर अपने राजनीतिक कार्य में दखल ना देके, मतलब उड़ता तीर लेने का जो मतलब होता है ना, उड़ता उड़ता तीर लेना, तो उसने उड़ता तीर ले लिया। अब ठीक है, अब भुगत रहा है वो, अब टारगेट में ये भी आ गया है। अब कॉल भी आई थी उसके पास, धमकी दी गई कि अपना काम कर ले, अपने राजनीतिक चीज़ पर ध्यान दे ले, वरना भाई तेरा भी स्वाहा हो जाएगा बाबा सिद्दीकी की तरह। अगर नहीं, अगर तेरे को नहीं रहना बिहार की धरती में। और भाई मैं तो कहता हूँ बिहार की धरतियों में जो बिहारी लोग हैं ना अपने, तो भाई शर्म करो कम से कम, उन जैसे जिहाद, उन जैसे दो कौड़ी के सुअर का सपोर्ट मत करो जो pappu yadav जैसे को तुमने चुन के बना रखा है जातिवाद में, ठीक है। शर्म करो कम से कम, माँ प्रभु श्री राम जी की नगरी से, माँ सीता की नगरी से ऐसे ऐसे दुराचारी पता नहीं कहाँ से आया था। और मैं तो कहता हूँ अपनी माँ के कोख को, अपनी माँ के कोख को कलंकित करने के लिए ये ऐसे लोग राक्षसी अवतार जैसे जन्म ले लेते हैं। और जो चरित्र, जो चरित्रहीन व्यक्ति है ना ये pappu yadav, और ऐसे चरित्रवान व्यक्ति को दाग लगाने का काम करते हैं। यार लॉरेंस बिश्नोई ने क्या काम कर दिया भाई, बेशक वो गलत रास्ते में हो, लेकिन उसके जो है ना रास्ते साफ है, उसका मन साफ है, उसके दिल में हमेशा हर एक बिश्नोई समाज के लिए, हिंदू समाज के लिए हमेशा आ, मतलब आ, आ, कार्य और निष्ठावान के लिए आगे भी वो कार्यरत रहेगा। मैं ये कहना चाहता हूँ बिश्नोई समाज कोई गंदा नहीं है भाई, वो हिंदू समाज में से निकला हुआ है और वो हिरन की पूजा करता है, पवन देव के समान मानकर, चंद्र समान, चंद्रदेव के समान मानकर उस हिरन की पूजा करता है। और मैं भाई ये कहना चाहता हूँ कि भाई हम, ये तो दुर्भाग्य हम हिंदू समाज का जो हमने लॉरेंस समाज के तरह काले हिरन को नहीं पूजा, तो वरना आज भी भारत के हर एक धरती पर कोई भी है ना गौ तस्कर नहीं मिलता, ना तुम्हें कोई भी जिहादी मानसिकता का मिलता जो गौ काटता है। आए दिन हमारे भारत देश में हर एक पता नहीं कितने लाखों और हज़ारों गाय कटती हैं जिसके लिए। और वो लॉरेंस बिश्नोई ऐसा बंदा है, ऐसा इंसान है जो धर्म और राष्ट्र के लिए प्रति खड़ा है, और उसके ऊपर ये एक्ट लगा के इनको बदनाम करते हैं। हम जैसे दो कौड़ी के लोग, कोई मीडिया वाले, कोई कुछ भी, उसको मतलब ये ये करार कर दिया गैंगस्टर है। गैंगस्टर तो है ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि गैंगस्टर है नहीं। साबरमती जिस जेल में बैठे हुए हैं वो, ठीक है, वहाँ के गुजरात पुलिस ने भी क्लीन चिट दे दी, दिल्ली पुलिस ने भी क्लीन चिट दे दी, पंजाब पुलिस ने भी क्लीन चिट दे दी, उनके ऊपर कोई मुकदमा ही नहीं है, तो किस बात के गैंगस्टर है यार वो? वो देश के रक्षक हैं भाई, ठीक है। कहते हैं कोई दूसरा भगत सिंह है, तो भाई भगत सिंह जब जब फांसी लगाने के लिए जा रहे थे ना, तो भगत सिंह की माँ से बोला कि माँ जब कोई इस देश की रक्षा करने के लिए आएगा ना, तो समझ लेना कोई मेरे जैसा ही बेटा पैदा हुआ है तो समझ लेना भगत सिंह ही है वो, तो इस हमारे भगत सिंह की टी शर्ट पहनते हैं। और जब वो कभी कोर्ट में जाते हैं ना, आ, मतलब कुछ भी काम होता है तो उसको भगत सिंह की टी शर्ट पहनने नहीं दिया जाता। ये दुर्भाग्य है, पुलिस प्रशासन ऐसे काम करती है कि भाई भगत सिंह की टी शर्ट तो पहनने दिया करो, वो अपना आइडल मानते हैं यार।
बिश्नोई समाज जो है वो सलमान खान के पुतले भी जला रहा है।
बिल्कुल जलाएंगे। अगर काला हिरन जो है वो बिश्नोई समाज का पूजनीय रहा है, और ऐसी कहावत भी और रियल है कि जब किसी काले हिरण की माँ ख़त्म हो जाती है तो बिश्नोई समाज की महिलाएं अपने स्तनों से खुद दूध पिलाती है उस बच्चे को। और जो pappu yadav की बात चल रही थी, pappu yadav के साथ तो ऐसा मोए मोए हुआ है कि जो महफिल में बैठ के बदमाशों के नाम गिनाते थे और अक्सर लड़ाई हुई तो वही लाइन में पीछे पा गए, ये वही बदमाश थे। तो ये बड़ी बड़ी बातों से pappu yadav जी कुछ होने वाला नहीं है। अपने क्षेत्र की जनता का और अपने क्षेत्र का भला करो। अगर तुम ऐसी चीज़ों में कूदोगे तो जो बाबा सिद्दीकी के साथ हुआ और लोगों के साथ हुआ ऐसे तुम्हारे साथ हो जाएगा। अरे तुम तो अपने ही लोग और अपने ही लोगों के अपने ही लोगों को कलंकित करने का कार्य कर रहे हो। कहीं ऐसा ना हो जो काला धब्बा दूसरे पे फेंकने की कोशिश कर रहे हो वो तुम्हारे ऊपर ही चला जाए, और जो थोड़ा बहुत बचा कुचा गोरा चेहरा है वो भी साला काला हो जाए। तो थोड़ा देख के संभल के चलो भैया, नहीं तो अभी थोड़ी मोए मोए हुई है, वो दिन दूर नहीं, वो बहुत ज़्यादा ही मोए मोए हो जाएगी।
भाई मैंने मैंने एक चीज़ नोटिस किया है, जो मतलब आजकल हाईलाइटेड हो रहे हैं ना, मतलब कि फलाने को मैं गैंग को ख़त्म कर दूंगा, बिश्नोई समाज को ख़त्म कर दूंगा, पता नहीं भाई हाईलाइट हो, हो, हो के होना क्या चाहते हो, मतलब हाईलाइट तुम होके मतलब क्या साबित करना चाहते हो भाई?
सरकार
ज़िंदगी जीनी है कि नहीं जीनी है भाई? वो देश का रक्षक है भाई, वो वो प्रभु श्री राम को मानने वाले में से है। वो ये लगा लो इस भूमि का है, महाराणा प्रताप की भूमि से है, राणा सांगा की भूमि से है, राणा कुंभा की भूमि से है वो लॉरेंस बिश्नोई और जो लॉरेंस समाज के लोग हैं। तो भाई ये काफ़ी सालों से आवाज़ उठा रहे हैं। और रही बात सलमान खान की, भाई सलमान खान को अगर माफ़ी नहीं मांगेगा ना तो दो तरफ से फंस रहा है। अगर वो बिश्नोई समाज के मंदिर में जाके माफ़ी मांगेगा तो कोर्ट में जाके उसको सज़ा भी काटनी पड़ेगी पाँच साल की, और काटनी पड़ेगी भाई, कर्म गंदे करे हैं तो काटनी पड़ेगी, अगर नहीं जाएगा तो भाई ठोका जाएगा, सीधी सी बात है। वो पत्थर की लकीर है जो बिश्नोई समाज ने कह दिया और जो लॉरेंस बिश्नोई ने कह दिया कि भाई मेरा सपना है सलमान खान को मारना, तो मार के ही रहेगा।
मतलब।